नमस्कार दोस्तों, आज की एक और वीडियो में आपका स्वागत है आपका अपना चैनल Gyan Zoom में। दोस्तों, यदि आपका बैंक अकाउंट canara bank में है तो आप किस तरीका से canara bank के इंटरनेट बैंकिंग का रजिस्ट्रेशन करेंगे, अपना इंटरनेट बैंकिंग फैसिलिटी को ऑन करेंगे, इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल में बताने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, canara bank के इंटरनेट बैंकिंग को चालू करने के लिए आपको ब्रांच में जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप आसानी से घर बैठे ही canara bank के इंटरनेट बैंकिंग फैसिलिटी को ऑन कर सकते हैं। दोस्तों, canara bank का इंटरनेट बैंकिंग यदि आप चालू कर लेते हैं तो आप आसानी से घर बैठे ही नेट बैंकिंग के माध्यम से किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा आप एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आप चेकबुक के लिए अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही आप नॉमिनी का नाम देख सकते हैं। इसके अलावा और बहुत सारी फैसिलिटी आपको देखने को मिलती है। तो चलिए दोस्तों, हम किस तरीक़ा से इंटरनेट बैंकिंग ऑन करेंगे, चलिए आपको हम कंप्लीट डिटेल में बताते हैं। दोस्तों, आप अपने मोबाइल में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और सर्च कर लीजिए canara bank net banking. चलिए हम सर्च कर लेते हैं। आप यहाँ पर जैसे ही सर्च करेंगे canara bank net banking, यहाँ पर देखिए आ जाएगा canara bank internet banking. आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर देखिए आपको इस तरीक़ा से ओपन हो जाएगा। आप नीचे स्क्रॉल कर लेंगे और यहाँ पर देखिए लिखा होगा न्यू रजिस्ट्रेशन, आपको इस पर क्लिक करना है। चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए टर्म एंड कंडीशन आ गया है। यदि आप टर्म एंड कंडीशन को पढ़ना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। चलिए इसके बाद आपको यहाँ पर I agree पर क्लिक कर लेना है। चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको इस तरीक़ा से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर canara bank का इंटरनेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन करने के लिए आ चुका है। चलिए अब यहाँ पर आपको डिटेल फिलअप कर लेना है। जैसे कि पहला तो यहाँ पर करंट या फिर सेविंग अकाउंट नंबर, तो जो भी आपका अकाउंट नंबर होगा आप यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर फिलअप करेंगे। चलिए हम फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर हमने अकाउंट नंबर फिलअप कर दिया। इसके बाद यहाँ पर है ATM cum debit card number, तो जो भी आपका एटीएम कार्ड का नंबर होगा आप यहाँ पर अपना एटीएम कार्ड का नंबर फिलअप कर लेंगे। चलिए हम फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर हमने एटीएम कार्ड का नंबर फिलअप कर दिया। इसके बाद यहाँ पर है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, तो जो भी आपका canara bank अकाउंट के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है आप यहाँ पर वह मोबाइल नंबर फिलअप कर लेंगे। चलिए हम फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर है कस्टमर आईडी, तो आप यहाँ पर अपना कस्टमर आईडी फिलअप कर लेंगे। कस्टमर आईडी आपके पासबुक पर लिखा हुआ रहता है। यदि आपके पासबुक पर कस्टमर आईडी लिखा हुआ नहीं है या फिर आपको अपना कस्टमर आईडी मालूम नहीं है तो यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन और मिल जाता है। पहला तो यहाँ पर है डेबिट ट्रांजैक्शन, दूसरा यहाँ पर है क्रेडिट ट्रांजैक्शन। तो आप यहाँ पर से दोनों में से किसी को भी फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए डेबिट ट्रांजैक्शन मतलब हो गया आप लास्ट पाँच में से लास्ट पाँच ट्रांजैक्शन में आपने कितना रुपए का यहाँ पर ट्रांजैक्शन किया है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। जैसे कि आपको याद नहीं है तो आप क्या कीजिए, एटीएम में जा कर के एटीएम कार्ड से सौ रुपये या फिर पाँच सौ रुपये निकाल लीजिए और यहाँ पर फिलअप कर लीजिए। यदि आप एटीएम जाना नहीं चाहते हैं तो फिर आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए क्रेडिट ट्रांजैक्शन को, और अपने अकाउंट में आप किसी को भी बोल करके पाँच रुपये, दस रुपये या जितना भी आप लेना चाहते हैं आप अपने अकाउंट में मंगा लीजिए और यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपको तीन ऑप्शन मिलता है, आप तीनों में से किसी को भी फिलअप कर सकते हैं। चलिए मेरे पास यहाँ पर कस्टमर आईडी है, हमें कस्टमर आईडी मालूम है तो हम यहाँ पे अपना कस्टमर आईडी फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर हमने कस्टमर आईडी फिलअप कर लिया है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर I agree पर क्लिक कर लेंगे। चलिए क्लिक कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जो Mobile नंबर आपका canara bank अकाउंट के साथ लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, आप यहाँ पर ओटीपी फिलअप करेंगे। चलिए हम ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर हमने ओटीपी फिलअप कर दिया। इसके बाद नीचे में है री इंटर ओटीपी पासवर्ड, तो जो ओटीपी आपने ऊपर फिलअप किया सेम टू सेम नीचे भी आपको फिलअप कर लेना है। चलिए हम फिलअप कर देते हैं। यहाँ पर हमने ओटीपी फिलअप कर लिया। इसके बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। यदि ओटीपी नहीं आता है तो आप रीजनरेट ओटीपी पर क्लिक करके दोबारा से ओटीपी ले सकते हैं। चलिए हम सबमिट पर क्लिक कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर लॉगिन पासवर्ड बनाने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर पासवर्ड के लिए वर्चुअल कीबोर्ड यूज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए बताया है कि आप मिनिमम एट कैरेक्टर का पासवर्ड बना सकते हैं। इसके अलावा आप मैक्सिमम बारह कैरेक्टर का पासवर्ड बना सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड में ध्यान रखना है कि आपको पासवर्ड में कैपिटल लेटर होना ज़रूरी है, स्मॉल लेटर होना ज़रूरी है, साथ ही नंबर भी होना चाहिए। इसके अलावा पासवर्ड में स्पेशल कैरेक्टर होना ज़रूरी है। यदि आपको समझ में नहीं आता है कि हम पासवर्ड में क्या रखें तो आप स्क्रीन पर दिखाए अनुसार से अपना पासवर्ड बना सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर पासवर्ड बना लेते हैं। इसके बाद नीचे में री इंटर लॉगिन पासवर्ड, तो जो पासवर्ड आपने ऊपर फिलअप किया सेम टू सेम नीचे भी आपको फिलअप कर देना है। चलिए हम फिलअप कर देते हैं। इसके बाद आप सबमिट पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर देखिए आ गया है you have successfully registered for net banking, your user ID is, जो भी आपका यूजर आईडी है नेट बैंकिंग का यहाँ पर वह आ जाता है। अब आप इस यूजर आईडी और आपने जो पासवर्ड बनाया है इसके माध्यम से canara bank के नेट बैंकिंग में आसानी से लॉगिन कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ से ओके पर क्लिक कर लेते हैं। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर canara bank के नेट बैंकिंग में लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के लिए जो भी आपका यूजर आईडी है आप यहाँ पर अपना यूजर आईडी फिलअप करेंगे। चलिए हम फिलअप कर लेते हैं।
इसके बाद यहाँ पर पासवर्ड है, तो जो भी आपने पासवर्ड यहाँ पर बनाया है आप पासवर्ड फिलअप कर लेंगे। चलिए फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर कैप्चा है, तो जो भी कैप्चा यहाँ पर आपको दिखेगा आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। यदि कैप्चा समझ में नहीं आता है तो आप यहाँ से रिफ्रेश कर सकते हैं। चलिए फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद आप यहाँ से साइन इन पर क्लिक कर लेंगे। चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हम canara bank के नेट बैंकिंग में लॉगिन हो चुके हैं। तो दोस्तों इस तरीक़ा से आप यहाँ पर canara bank के इंटरनेट बैंकिंग का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग घर बैठे चालू कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए आपको ऊपर में ही दिखाई देगा अकाउंट समरी, जो भी आपके अकाउंट में बैलेंस होगा यहाँ पर वह बैलेंस आपको दिखाई देगा। इसके अलावा आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए डिटेल दिखाया जा रहा है जो भी आपके अकाउंट में बैलेंस है। यहाँ पर अकाउंट डिटेल्स पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से सेलेक्ट पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ से आप अपना अकाउंट सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपका नाम, अकाउंट नंबर, कौन सा अकाउंट आपका है canara bank में, सारा डिटेल यहाँ पे आ जाता है। इसके अलावा आप यहाँ से अकाउंट स्टेटमेंट पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से अकाउंट स्टेटमेंट अपना ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पर ऊपर में देखिए फंड ट्रांसफ़र है, आप फंड ट्रांसफ़र पर क्लिक करके अपने अकाउंट से किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पर पैसा ट्रांसफ़र का तीन ऑप्शन मिलता है। पहला तो है ऑन अकाउंट, इसके बाद यहाँ पर दूसरा है अदर अकाउंट। आप अदर अकाउंट पर क्लिक करके किसी भी बैंक अकाउंट में पैसा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है क्विक पे, आप क्विक पे पर क्लिक करके तुरंत ही किसी को पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर बेनिफिशरी मैनेजमेंट पर क्लिक करके बेनिफिशरी में नाम को ऐड कर सकते हैं। दोस्तों आने वाले वीडियो में हम आपको कैनरा के नेट बैंकिंग के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाले हैं। चलिए इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है पेमेंट्स का। इसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर मिलता है डिपॉजिट, लोन। आप लोन पर क्लिक करके लोन के बारे में जान सकते हैं। यदि आपका कोई लोन होगा तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इसके अलावा आप यहाँ से अप्लाई लोन ऑनलाइन पर क्लिक करके लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही आप यहाँ पर रिक्वेस्ट पर क्लिक करके कोई रिक्वेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि आप चेकबुक के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है इन्वेस्ट एंड इंश्योरेंस, आप इस पर क्लिक करके आप यहाँ से लाइफ इंश्योरेंस खरीद सकते हैं। यहाँ पर देखिए बाय नाउ करने के लिए आ गया है। इसी तरीक़ा से यहाँ पर है सर्विसेज, हम इस पर क्लिक करते हैं, सर्विस के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलता है कार्ड्स का, हम कार्ड्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी आपका एटीएम कार्ड एक्टिव होगा यहाँ पर देखिए वह दिखाई देगा। मेरे केस में देखिए मेरे पास दो एटीएम कार्ड है, यहाँ पर दोनों एटीएम कार्ड यहाँ पर शो कर रहा है। आप यहाँ से एटीएम कार्ड को ब्लॉक कर सकते हैं। इसके अलावा एटीएम कार्ड को एटीएम कार्ड का पिन चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरीक़ा से आप कैनरा के इंटरनेट बैंकिंग का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। कैनरा के इंटरनेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन करने के लिए, चालू करने के लिए आपको canara bank के ब्रांच में जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक ज़रूर कीजिएगा। यदि आपके मन में कोई सवाल है तो comment ज़रूर कीजिए। हमारे चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।